हलो दोस्तो कैसे हैं आप सब लोग तो आज हम लेके आएं आपको दिल्ली की बड़ी खुशूरत जगा साउध दिल्ली के करीब में साउध दिल्ली में हैं लोग संजेवन के नाम से जानते हैं और साउध दिल्ली में रिलैक्स करने की सबसे अच्छी जगा मेरे इसाब से यह यह सकती है से अच्छी कोई जगा हो नहीं सकती संजेवन के एक किनारे पे यह है संजेवन को कहा जाता है हॉंटेड प्लेस है पर रात में अभी हम जो है आपको एक बड़ी बहतरीन जगा दिखाने वाले हैं यह सारा इसका रास्ता है छोटे गेट से हम आये हैं अंदर तो ज यह पूरी ग्रिंदी ग्रिंदी पेड़ ही पेड़ हर तरफ पेड़ी पेड़ है नीला हौज इस जगा को कहा जाता है अगर किसी को रिलेक्स करना है तो इस से अच्छी जगा रिलेक्स करने की नहीं हो सकती अभी तो धूप है बहुत जादा गर्मी है लेकिन शाम के टाइ यहां लोग आते हैं घूमने और आप लोग भी आ सकते हैं घूमने देखिए मैं आपको दिखाता हूँ बद के कैसे तहरी है यह देखिए शायद नजर आ रहा हो तो बद के कैसे तहरी है और इसमें बहुत बड़ी बड़ी मचलिया भी है इसे तो सारी चीज नहीं दिख पाईगी मैं बैक करके दिखाता हूँ यह बद के हैं इसमें मचलियां भी हैं सांप भी हैं अगर कुछ दिखेगा तो सामने आ जाएगा अभी फिलहाल बद कों के सिवा कुछ नहीं दिख रहा है तो जी यह है वसंत कुंज में और बहुत ही मस्त जगा है घूमने के लिए मचलियां वैसे मुझे नज़र आ रही है पर कैमरे में शायद इतनी असानी से नज़र ना है क्योंकि हिल्टी डुल्टी वो देखिए वो यहां पे अभी मचली निकली थी अभी डूप गई वापस तो ऐसे दिखना तो मुश्किल है चलिए फिलाल इधर एक बारी दिखा देते हैं कैमरा करके देखिए बदके बदक मजे ले रही हैं पानी के तैर तैर के एक खजूर के पेड़ खजूर में अभी फूल खिल रहे हैं फल नहीं आ रहे हैं अधर भी बदक हैं बहुत सारी बहुत बड़ा है बिल्ली में घूमने की वसंद कुझ के आसपा सबसे बड़ी है जगा है यह शाम के टायम आएं और यहां का लुथ उठाएं चलते हैं बदकें उड़ती हुई प्रिंग दे यह पूरी जील का व्यूँ बहुती सुन्दर बहुती जवरजस्त भाई कोई पैसा नहीं कोई खर्चा नहीं अराम से आओ यहां पे आके बैठो इस जगाँ कोई रोकने वाला नहीं कोई तोकने वाला नहीं अपने अराम से आओ बैठो उन्जॉए करो एक मशली वहां पर अभी अंदर गाई है अभी मशली निकलेगी तो दिखाऊंगा वहां पर जल मुर्गी है गश्चे यह पानी में रहती है बदक जैसी दिखती है छोटी बदक ज और जी यह है कुछ नीचे का हिस्सा तो जी मैं बता दूं कहां पे है यह वसंद कुछ के पास बहुत करीब किसंगड के बगल में और अगर आप जैनियू के साइट से आए जवारलाल नहरू यूनिवर्स्टी के साइट से जाएं तो यह आपको करीब एक किलो मीटर पड़ेगा वसंद कुछ आने के लिए जब आप वसंद कुछ आएंगे तो रास्ते में आपको दिख जाएगा संजेवन के बगल में ही है